नमस्कार दोस्तों, आज फिर स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम दोस्तों आए हैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके, जिसमें हम बात करेंगे Innova Crysta के एक नए रूप के बारे में। हाँ जी दोस्तों, आज हम बात करेंगे Innova Crysta के लिमिटेड एडिशनल मॉडल के बारे में, जिसमें आपको जी एक्स मॉडल के अंदर लिमिटेड एडिशनल में क्या-क्या एडिशनल फीचर आपको देखने को मिलेंगे, जिसकी वजह से आपको कुछ प्राइस एक्स्ट्रा देना पड़ेगा Innova Crysta limited editional के लिए। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि जो टोयोटा फॉर्च्यूनर लेजेंडर जो गाड़ी आती है, लेजेंडर गाड़ी के अंदर आपको देखने को मिलता होगा ड्यूल टोन। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लैक एंड वाइट का ड्यूल टोन। यहाँ पे आपको रूफ जो है वो यहाँ पे ब्लैक देखने को मिलेगी, जो कि Innova Crysta के लिमिटेड एडिशनल के अंदर आपको यहाँ पे रूफ जो है ब्लैक देखने को मिलेगी। और जो गाड़ी का कलर है वो यहाँ पे आपको पर्ल वाइट और सुपर वाइट दोनों कलर देखने को मिल जाएगा Innova Crysta के जी एक्स मॉडल में। यह जो वेरिएंट आपको देखने को मिलेगा यह ओनली जी एक्स मॉडल के अंदर ही देखने को मिलेगा। We x optional में आपको यहाँ पे लिमिटेड एडिशनल का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों फीचर्स के बारे में, तो फीचर्स आप देख सकते हैं जो कि हेडलैम्प्स है वो यहाँ पे हेलोजन हेडलैम्प बिल्कुल सेम रहने वाले हैं दोस्तों। आप जी एक्स मॉडल लेते हैं और लिमिटेड एडिशनल लेते हैं तो भी सेम रहेगा। जो फॉग लैम्प है वो आप देख सकते हैं जी एक्स में भी आपको यहाँ पे फॉग लैम्प देखने को नहीं मिलते हैं और लिमिटेड एडिशनल के अंदर भी आपको फॉग लैम्प देखने को नहीं मिलेंगे। और सामने अगर फ्रंट की अगर बात करते हैं तो ग्रिल जो है वो बिल्कुल सेम रहने वाली है, ग्रिल के अंदर कोई चेंज यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। फ्रंट लुक से अगर देखा जाए तो फ्रंट लुक में यहाँ पे आपको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा लिमिटेड एडिशनल के अंदर। और अगर साइड प्रोफाइल से अगर बात करते हैं तो साइड प्रोफाइल में आप देख सकते हैं रूफ जो है वो ब्लैक रहेगी, मैंने आपको बता ही दिया। ड्यूल टोन यहाँ पे इन एक्सटीरियर रहने वाला है, जिसमें आपको सुपर वाइट और पर्ल वाइट कलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब अब बात आती है दोस्तों अलॉय व्हील की, तो अलॉय व्हील आप देख सकते हैं लिमिटेड एडिशनल के अंदर आपको यहाँ पे 16 इंच का डायमंड कट अलॉय व्हील देखने को मिलेगा, जो कि आप नॉर्मल देखेंगे तो we x model में आपको डायमंड कट अलॉय 16 इंच का मिलता है, बट लिमिटेड एडिशनल में आपको यहाँ पे 16 इंच का डायमंड कट अलॉय व्हील देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको वी मॉडल में देखने को मिलता है। और साथ ही बात करते हैं दोस्तों ग्राउंड क्लियरेंस की, तो देख सकते हैं ग्राउंड क्लियरेंस बिल्कुल सेम रहेगा। साइड प्रोफाइल से आप देखेंगे तो गाड़ी के अंदर यहाँ पे आपको ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जो अलॉय व्हील है वो यहाँ पे आपको वी मॉडल वाले देखने को मिलेंगे और जो रूफ है वो यहाँ पे आपको ब्लैक देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं ओ आर वी एम, तो ओ आर वी एम बिल्कुल सेम रहने वाला है। टर्न इंडिकेटर जो है वो आपको ओ आर वी एम के ऊपर ही देखने को मिल जाएगा। और साथ ही बात दोस्तों बात करते हैं अंदर से, तो अंदर से आप देख सकते हैं गाड़ी का जो जी एक्स में नॉर्मल इंटीरियर आता है वो यहाँ पे आपको ब्लैक कलर का इंटीरियर देखने को मिलता है। और वहीं लिमिटेड एडिशनल की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको सीट के अंदर जो देख सकते हैं एक वर्क, यहाँ पे लाइनिंग वाला वर्क आपको देखने को मिलता है, जो कि वी मॉडल के अंदर देखने को मिलता था। लिमिटेड एडिशनल में वो चेंज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, बाकी अंदर से इसके अलावा कोई चेंज नहीं है दोस्तों।
और इसी के साथ आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जो गाड़ी का स्पेस है, जो गाड़ी के अंदर कंफर्टेबल है, कंफर्टेबल जो लेवल है गाड़ी का वो बिल्कुल सेम रहने वाला है। और रियर प्रोफाइल से अगर बात करते हैं तो रियर प्रोफाइल से भी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। जो टेल लाइट है वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, टेल लाइट जो आपको हेलोजन टेल लाइट है वो बिल्कुल सेम रहने वाली है। रियर वाइपर है वो भी यहाँ पे आपको सेम मिलने वाला है दोस्तों। और डिफोगर की अगर बात करते हैं तो डिफोगर आप देख सकते हैं जी मॉडल में भी नहीं आता और लिमिटेड एडिशनल मॉडल में भी आपको नहीं मिलेगा। स्पॉइलर है वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, स्पॉइलर भी बिल्कुल सेम रहेगा। और अब बात आती है दोस्तों पार्किंग सेंसर की, तो पार्किंग सेंसर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको चार पैर पार्किंग सेंसर जो है वो भी बिल्कुल सेम रहने वाले हैं। और रूफ़ की अगर बात करते हैं दोस्तों, जो रूफ़ है वो यहाँ पे आपको पेंट नहीं है, ये पेंटेड नहीं है रूफ़ जो है, यहाँ पे टेपिंग है, जैसे कि लेजेंडर के अंदर डुअल टोन के अंदर आपको टेपिंग देखने को मिलती है, वहीं Innova Crysta के लिमिटेड एडिशनल में आपको टेपिंग का वर्क यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये तीन फीचर जो हैं ऐसे जो आपको लिमिटेड एडिशनल के अंदर देखने को मिलते हैं। जो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि जो डायमंड का अलॉय व्हील है 16 इंच का, जो वी मॉडल में देखने को मिलता था, वो आपको यहाँ पे अब Innova Crysta के जी एक्स लिमिटेड एडिशनल में भी देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा जो अंदर का इंटीरियर है वो यहाँ पे आपको वी मॉडल के मुकाबले कहीं ना कहीं लिमिटेड एडिशनल में अच्छा देखने को मिलेगा। और जो रूफ़ है वो यहाँ पे ब्लैक देखने को मिल जाएगी। तो ये तीन ही ऐसे फीचर है जो कि Toyota Innova Crysta G X limited editional के अंदर आपको एडिशनल देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों प्राइस की, तो प्राइस में ये तीन फीचर आप देख सकते हैं। जी एक्स नॉर्मल मॉडल के मुकाबले आपको लगभग पिचहत्तर से अस्सी हज़ार रुपये आपको एडिशनल पे करने पड़ेंगे लिमिटेड एडिशनल के लिए, जिसमें आपको ये तीन Toyota Innova जी एक्स के अंदर लिमिटेड एडिशनल में तीन फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह हमारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। कुछ ऐसी ही नई इन्फॉर्मेशन के लिए, कुछ ऐसी ही नई वीडियो के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।